Hello students and educator, आज का हमारा टॉपिक है character formatting का। आप अब इस लेवल पर आ गए जहाँ पे जाके आप वर्ड के अंदर formatting करेंगे। जब formatting के मायने आप जहन नशीन कर लीजिए, formatting के मायने होते हैं अपीयरेंस को चेंज करना, उसकी ज़ाहिरी शक्ल को चेंज करना है। अब ज़ाहिरी शक्ल किस चीज़ की चेंज करनी है बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि बहुत कम लोग जानते हैं कि वर्ड के अंदर चार किस्म के लेवल होते हैं formatting के, ठीक है। There are four levels of formatting in M S Word. जो पहला लेवल है वो करेक्टर का होता है, सेकंड पैराग्राफ का होता है, थर्ड सेशन का होता है, चौथा डॉक्यूमेंट का होता है। करेक्टर का मतलब क्या है कि एक लाइन है उसके ऊपर आप ये formatting कर रहे हैं, ये सारी कमांड्स, ये character formatting है हमारे पास। बाकी पैराग्राफ formatting, ये जो पैराग्राफ है, पैराग्राफ से रेलिवेंट जो ऑप्शंस आ रहे हैं ये पैराग्राफ formatting है हमारे पास डॉक्यूमेंट के अंदर पैराग्राफ। सेशन का मतलब ये होता है कि एक सेशन का पूरा टॉपिक आएगा हमारे पास। सेशन का मतलब ये होता है कि आठ पेज हैं और मैं इनको चार पेज को एक सेशन में कर लूँ और चार पेज को दूसरे सेशन में कर लूँ, तो मैं सेशन वाइज formatting अलग कर सकता हूँ। इन शॉर्ट कि अगर मैं चार पेज को आ, के अंदर इसको लैंडस्केप कर दूँ और चार को पोर्ट्रेट कर लूँ तो ये मैं सेशन बना के कर सकता हूँ। अदरवाइज़ मैं वैसे नॉर्मली जो है ना वो नहीं कर सकता कि अगर मैं लेआउट पे जाऊँ और मैं ओरिएंटेशन के अंदर उसको लैंडस्केप कर दूँ तो ये सारे हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर मैं इन पे चाहता हूँ कि आधे आधे लैंडस्केप हो, आधे पोर्ट्रेट हो, आधों की मार्जिन अलग हो, तो वो सारे काम जो होते हैं वो सेशन बना के करते हैं, ठीक है। फिर चौथा ओवरऑल डॉक्यूमेंट है कि डॉक्यूमेंट के अंदर जो आप एडिटिंग कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स का जो भी डॉक्यूमेंट के हिसाब से काम करना चाहते हैं तो वो डिज़ाइन टाइप से आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हैं, ठीक है। ओवरऑल फ़र्क पड़ रहा होता है। आप डॉक्यूमेंट के अंदर styles भी इस्तेमाल कर रहे थे, डॉक्यूमेंट styles हैं, थीम्स हैं, तो हमें हम वो सारी चीज़ें करेंगे स्टेप बाय स्टेप के जो सारे लेवल्स को, फोर लेवल्स हैं जो कि दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि पहला लेवल जो formatting का है करेक्टर का है, फिर पैराग्राफ का है, फिर सेशन का है, फिर डॉक्यूमेंट का है। So let's just get started from character formatting, जो कि हमारे पास उसके लिए हम ख़ास तौर पे फॉन्ट ग्रुप ले लेते हैं। होम टैब के अंदर फॉन्ट ग्रुप, इसके लिए मैं एक नया डॉक्यूमेंट टाइप के ले लेता हूँ। यहाँ से एक डॉक्यूमेंट है मेरे पास जिसके अंदर मैंने एंटर करके हेडिंग्स बनाई हैं और मैं सबसे बेसिक चीज़ें करता हूँ जो हर कोई कर रहा होता है। बच्चे बच्चे को बदलो ये काम कर ले तो वो कर रहा होता है कि बोल्ड कर लिया इसको, इटैलिक कर लिया, बोल्ड प्रॉम्प्ट करने के लिए, ठीक है। कंट्रोल बी शॉर्टकट भी आ रहा है, control I italic, control U जो है ना वो अंडरलाइन, ठीक है। ये कॉमन चीज़ें जो आप परफॉर्म कर रहे होते हैं। इसके अलावा आपके पास जो है जो आप काम कर रहे होते हैं इसी से डलता भी इसी से हटता भी है। अगर कंट्रोल भी दबा दूं तो ये हट गया, जो एक्टिव हुआ हुआ है वो कमांड नज़र आ रही है। अब इस करेक्टर के ऊपर ये पहले ऐसा टेक्स्ट था, इसकी अपीयरेंस चेंज कर दी इन formatting कमांड की मदद से। इन कमांड की मदद से आपने इसकी अपीयरेंस को चेंज कर दिया।
फिर मैं आपके पास यहाँ पे जाता हूँ कलर्स के अंदर, ये तो मैंने बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन कर लिया, ठीक है। अब मैं नॉर्मल कलर्स में जा रहा हूँ और मैं यहाँ पे कह दूँ कि भाई ये सॉलिड कलर्स हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड कलर सॉलिड कलर्स हैं। अगर मैं जाऊँ तो उसके अंदर मेरे पास वेरिएंट्स भी आ रहे हैं, उसके टिंट शेड्स आ रहे हैं कि ये आ रहे हैं। अगर आप मॉस पेपर दे दो तो उसमें इस तरह से आएगा, ग्रीन एस सिक्स डाल दो, लाइटर डार्क, ये डार्क वेरिएशन हैं और ये लाइट वेरिएशन हैं, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास अगर आप चाहें तो हम अपना कलर भी बना सकते हैं। अगर हमें कलर वैल्यू पता है, स्क्रीन के कलर आर जी बी कलर्स होते हैं, आप स्क्रीन कलर इस्तेमाल कर रहे हैं वो आर जी बी कलर्स होते हैं, तो आप मोर कलर पे जाइए। तो अगर आप किसी से भी या नेट से भी कोई वैल्यू देख कर आए आर जी बी कलर, तो ये आ रही है। आप यहाँ से आर जी बी कलर कोई भी वैल्यू डालें या हेक्सा डेसिमल्स कलर्स, ये बड़े आसानी से अवेलेबल्स होते हैं, आप लेकर आ जाइए और यहाँ पे एंटर कर लीजिए। अगर जैम दे रहे हैं तो जैम में सवाल आता है कि आपके पास वन टू कोई भी वैल्यू दे देगा वो आपको, वो आपको बना के यहाँ पे डालनी होगी, ठीक है। एंड आप ये देख रहे हैं in combination of red green blue R G B colour से मिलके सारे कलर बनते हैं आपके पास, तो स्क्रीन कलर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा आपने इसको यहाँ से ओके कर दिया। आप चाहें तो किसी एक कलर के अंदर शेड भी बना सकते हैं कि आपने कहा कि यार मैंने ये ये लिया यहाँ से रेड, अब ये रेड जो है ना मुझे थोड़ा सा ब्लड रेड बनाना है, तो ये आ रहा है लाइट वेरिएशंस डार्क वेरिएशन जो बनाना चाहें तो ये आप कलर्स यहाँ से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि how to make your colours, ठीक है। इसके अलावा ग्रेडियंट्स भी आ रहे हैं, ग्रेडियंट्स बाद में जब आप टॉपिक करेंगे तो ग्रेडियंट्स का भी पता चल जाएगा ग्रेडियंट्स होते क्या हैं, लेकिन प्रीसेट भी डाल सकते हैं इसका, ठीक है। तो gradients basically combination of multiple colours होते हैं, एक या दो से ज़्यादा कलर्स, और उनका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से डली हुई है, सेंटर से लाइट वेरिएशंस में डार्क में डली हुई है, किस एंगल से डली हुई होती है, ठीक है। लेकिन आप अभी भी काम करना चाहें तो आप कर सकते हैं कि मोर ग्रेडियंट पे जाके आप अपने ग्रेडियंट्स भी यहाँ पे बना सकते हैं, क्लियर है। तो इसको हम बाद में देखेंगे जब हम शेप्स पे काम करेंगे, लेकिन आप ट्राई करें, क्लू मैं देता रहूँगा, आप सब चीज़ों पे काम करें, क्योंकि बच्चों की आदत ये होती है कि मैंने अगर शेप पे ग्रेडिंग कराया तो कहेंगे शेप पे ग्रेडिंग कराया था सर ने, भाई यहाँ पे करो ना जब ऑप्शन यहाँ दिखाई दे रहा है। सो डू रिमेंबर, ऑप्शन ऐसे हैं कि जो मल्टीपल जगहों पे आपको वर्ड में मिलेंगे, एक जगह नहीं, दो जगह नहीं, तीन नहीं, चार चार जगहों पे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको, जो ऑप्शन तो ऐसे हैं वर्ड के, ठीक है। अच्छा, मूविंग फॉरवर्ड के आपने कलर चेंज कर लिया, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन कर लिया। इसके अलावा हमारे पास फॉन्ट या फॉन्ट या टाइप फेस भी इसको बोल रहे होते हैं। फॉन्ट पे फॉन्ट किसी भी लेआउटिंग के अंदर सबसे बड़ा वेपन है। अगर आप फॉन्ट पे काम करना आपको आ गया तो आप स्टैंड आउट कर सकते हैं। मैं इसमें ज़रा सी आपको चीज़ें दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ से मैंने एरियल ब्लैक करा, ठीक है, और मैंने यहाँ से साइज़ इंक्रीज़ करा। अभी साइज़ के ऊपर मैं आता हूँ और यहाँ से मैंने इसको अंडरलाइन को हटा दिया और इटैलिक को हटा दिया, ठीक है। ये मेरे पास फॉन्ट आ रहा है, अब इसी तरह से मैं यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ करता हूँ और मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे ये फ़ॉन्ट अप्लाई करता हूँ और मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ दिस वन, ठीक है, और मैं साइज़ को और इंक्रीज़ कर लेता हूँ। थर्ड मैं यहाँ पे जाता हूँ और फिर मैं यहाँ पे जाता हूँ और दिस टाइम मैं ये क्लिक कर देता हूँ और इसको भी मैं थोड़ा सा बोल्ड कर लेता हूँ, साइज़ इंक्रीज़ कर लेता हूँ और इसका कलर हम ये दे देते हैं और मैं थोड़ा सा फॉन्ट में और चेंज करता हूँ जी। अच्छा, तीनों राइटिंग स्टाइल अलग अलग हैं, ठीक है, तीन किस्म की राइटिंग स्टाइल मैंने डाले। अब बताया तो ये फॉन्ट का नाम है कि एरियल ब्लैक डला हुआ है, ये आपके पास स्क्रिप्ट डला हुआ है, ये आपके पास जो है बेस डला हुआ है, तो ये आपके पास Fonts हैं। लेकिन तीनों में वाज़ेह फ़र्क क्या है कि ये इसकी अपीयरेंस को चेक करें, इसमें जो है वो आपके पास क्या है कि ये स्पेसिंग देखिएगा इसके अंदर ये ज़्यादा है, ये वाइट भी है मतलब प्रॉम्प्ट भी है और इनमें स्पेसिंग भी है। इनमें देखिए स्क्रिप्ट फॉर्म है, तिरछे फॉन्ट, स्टाइलिश किस्म के फॉन्ट, ठीक है, स्टाइलिश, तो ये फॉन्ट है, ये स्क्रिप्ट Fonts कहलाते हैं। इसके अलावा आपके पास तीसरे Fonts आपको देखिएगा उसकी अपीयरेंस कंडेंस टाइप की है, उसमें करेक्टर्स बिल्कुल साथ मिले हुए हैं। तो कभी कभार आप कुछ Fonts लेते हैं, आप बोलते हैं यार एक काम करो ये फॉन्ट तो बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन चेंज कर लो क्योंकि ये जो है ना इसमें अल्फाज करीब करीब दिखाई दे रहे हैं। क्लियर है? तो आप ये गलती मत करना, अगर आपको फॉन्ट अच्छा लग रहा है उसमें आप ये चाहते हैं कि करेक्टर स्पेसिंग जो है ना वो आप बढ़ाना चाहें तो वो आप बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने फॉन्ट तो आपके पास, मैं आपको बहुत ज़्यादा इसके तंबी करता हूँ कि आप Fonts पे प्ले अराउंड कीजिए। फॉन्ट में जिसने काम कर लिया वो सिर्फ फॉन्ट और इमेज के ऊपर ही पूरा बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट बहुत ज़बरदस्त किस्म का बना सकता है, ठीक है। नाउ द डेज आप देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर टेक्स्ट का और इमेज का कितना काम है, क्लियर है। तो ज़रूर प्ले अराउंड करें। इसमें मैं चाहता हूँ कि अब मुझे इसके अंदर करेक्टर स्पेसिंग बढ़ानी है, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, सेलेक्ट करूँगा, फॉन्ट का dialog box होता है, ठीक है, इस पर आप क्लिक करें, dialog box पे जाइए, यहाँ पे आ रहा है मेरे पास एडवांस। एडवांस पे जाने के बाद यहाँ पे आ रहा है स्पेसिंग प्रीव्यू, यहाँ पे नज़र आ रहा है आपके पास। अगर आप यहाँ पे जाएँ तो यहाँ पे चीज़ें आ रही हैं कि आपको एक्सपेंडेड करना है, आपने कहा कि हाँ मुझे एक्सपेंडेड करना है, एक्सपेंडेड का मतलब फैला देना, कंडेंस का मतलब कम कर देना, एक्सपेंडेड कितना फासला बाय, तो जो भी आप दे रहे हैं आपके पास देखिए यहाँ पता चल रहा है, आप उसको ओके करें। और मैं आपको इसके इससे पहले का, काम करने को बोलता हूँ कि आप कॉपी कर लें और इसको पेस्ट कर लें ताकि आपको बिफोर आफ्टर पता चले। अब मैं दोबारा से यहाँ पे जाता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे स्पेसिंग में रिमेंबर फॉन्ट के dialog box के अंदर फॉन्ट विंडो के अंदर दो टैब है, फॉन्ट और एडवांस। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ एक्सपेंडेड के अंदर, जितने फासले से मुझे चाहिए मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक, तो आप ये देखिएगा ये आपके पास स्टाइल आ गया, इसमें स्पेसिंग ज़्यादा है करेक्टर के दरमियान, क्लियर है। तो इसी तरीके से ये आपके पास अगर आप चाहते हैं कि इसको इसके अंदर स्पेसिंग ये बहुत ज़्यादा स्पेसिंग है तो आप इसकी कॉपी करें, सेलेक्ट करें, फॉन्ट पे जाएं, फॉन्ट के बाद एडवांस टैब पे यहाँ पे आपने कहा कंडेंस, कितने से कंडेंस करें आप, ओके। अब आप देखिएगा फ़र्क, अब ये कम भी हो गया, देखें ये इतना था आप, क्योंकि आपने कहा कि सब में इतना इतना फासले से करेक्टर स्पेसिंग जो है ना वो कम कर लो, कंडेंस कर लो, ये कंडेंस में श्रिंक हो गया, करीब करीब आ गया आपके पास, इसके अंदर एक्सपेंड हो गया। तो इस तरह ऐसे आप बहुत सारे फॉन्ट को हो सकता है कि आप छोड़ दें यार ये फॉन्ट सही नहीं लग रहा, तो कोई कोई बात नहीं, थोड़ा सा प्ले अराउंड करें। फॉन्ट के चार तीन चीज़ तीन चार चीज़ों से फ़र्क पड़ जाता है। फॉन्ट को अपने इस्तेमाल में आप लेके आ सकते हैं, कोई भी बेकार फॉन्ट आपको बेकार नहीं लग सकता जब तक कि आप प्ले अराउंड करके ना देख सकें उस पर। मसलन कि बच्चे क्या मिस्टेक्स करते हैं मेरे पास जो इतने ही पढ़ते हैं, चाहे वो ग्राफिक्स के हों, वो कहते हैं सर यही तो Fonts हैं। Fonts तो ऐसे आप एक्सटर्नल भी डाल सकते हैं, लेकिन अब आप ये जो बिल्ट इन फॉन्ट है इनके अंदर प्ले अराउंड करने के लिए आप कलर कॉम्बिनेशन, कलर का इस्तेमाल, साइज़ का इस्तेमाल, ठीक है, इसके अलावा बोल्ड इटैलिक टाइपफेस के साथ जो चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करना, और चौथी चीज़ जो है आप कंटेंट्स और एक्सपेंड को इस्तेमाल करते हुए आप एक फॉन्ट के अंदर मज़ीद चेंजिंग कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये आपको आनी चाहिए। मूविंग फॉरवर्ड आगे आपके पास फॉन्ट से इंक्रीज डिक्रीज करना होता है। अभी आप यहाँ करें पॉइंट, ठीक है, पॉइंट जो होता है एक बटा छः साइज़ होता है इंच का, तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, twenty four, twenty four, seventy two आ रहा है। अगर आपको बड़ा लिखना है तो आप यहाँ पे मिटा के टाइप भी कर सकते हैं सौ। इसकी शॉर्टकट की होती है कि अगर यहाँ पे हम जाएँ तो कीबोर्ड में खोलता हूँ आपके सामने, तो हमारे पास अगर मैं यहाँ पे आऊँ और यहाँ पे control plus square bracket close square bracket दबाता हूँ तो ये फॉन्ट साइज इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे control plus square bracket open square bracket दबाऊँ तो फॉन्ट साइज डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो इससे बढ़ता है और इससे कम को हो रहा है, तो कंट्रोल प्लस स्क्वायर ब्रैकेट। और याद रखिएगा मैंने लर्निंग जर्नल के अंदर आपको एक लिंक दिया हुआ है शॉर्टकट्स ऑफ Microsoft ऑफिस, सिर्फ वर्ड नहीं सबका दिया हुआ है और सारी चीज़ों के शॉर्टकट्स हैं, तो ज़रूर उसको लर्निंग जर्नल में सबसे ऊपर ही दिया गया है कोर्स स्टार्ट करने से पहले, तो उसके अंदर सारे शॉर्टकट्स को आप ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। अच्छा, ये तो आपके नया फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ करा और डिक्रीज़ करा।
ठीक है। तो अब आप ये गौर कीजिएगा, इसमें एक और भी है हमारे पास कि अगर मैं यहाँ से क्लिक करूँ तो वन पॉइंट बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये बेसिकली आप यहाँ पे देखिएगा ट्वेंटी फोर साइज़ है, मैं इंक्रीज़ कर रहा हूँ कंट्रोल प्लस स्क्वायर ब्रैकेट से, तो ये वन पॉइंट का इजाफा हो रहा है, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन, ये देखिएगा ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन, एक एक पॉइंट बढ़ रहा है। और अब थोड़ी देर अब अब देखिएगा, अब मैं क्या करता हूँ कि अब ये अट्ठाईस है, अब क्या कर रहा हूँ मैं कुछ और कर रहा हूँ, अब देखिएगा अब ये क्या हो रहा है, अब ये डबल हो रहा है, अट्ठाईस हुआ, अट्ठाईस, छत्तीस, और फोर्टी एट, सेवेंटी टू। ये आपको कैसे बढ़ेगा साइज़, ये जब आप दबाएंगे कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर साइन, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट और greater sign, control shift greater sign से ये डबल होता रहेगा साइज़। लेकिन ये जब होगा कि जब आपके पास बारह पॉइंट हो, ठीक है। अगर आप इसको यहाँ पे करें तो ये ग्यारह तक हो रहा है, एक एक पॉइंट बढ़ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा बढ़े तो ये जब बारह पहुँच जाएगा तो बारह के बाद फिर डबल होना शुरू हो जाएगा। तो आहिस्ता आहिस्ता करके फिर जब रेंज बढ़ेगी आगे तो फिर आगे का डबल होता रहेगा। तो ये ट्रिकी चीज़ है, थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ है, बज़ाहिर आप इसमें पढ़ते ही नहीं है, लेकिन एक चीज़ है जो मैंने सोचा आपको बता दूं, वरना अमूमन बच्चे क्या करते हैं, ऑब्वियसली टाइप कर लेंगे, हम टाइप कर लेंगे, या हमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल बस इसी का होता है कि एक एक पॉइंट को बढ़ाना है, कम करना होता है, क्लियर है। लेकिन मैंने कहा एडिशनल चीज़ आपको बतानी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो आप पॉइंट को सिंगल पॉइंट बढ़ाएं या डबलिंग करके बढ़ा दें, तो ये आपके ऊपर है। उसके अलावा अगर आप मूव करें, मूविंग फॉरवर्ड के, आपने यहाँ पे जो है ना आउटलाइन डालनी है। आउटलाइन आपने डाली, आउटलाइन जो थी वो स्ट्रोक जो अंडरलाइन था हमारे पास वो ये आ रहा था बाय डिफ़ॉल्ट जब डालते हैं। अगर आप चाहें तो उसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं कि आप क्लिक करें, आपको ये चाहिए, ये चाहिए, स्टाइल हो गया। स्टाइल के बाद आप इसमें और भी कर सकते हैं कि अंडरलाइन कलर, ठीक है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे अंडरलाइन कलर मैंने फॉर एग्जांपल ये कर दिया ब्लू। आप चाहें तो उसके अंदर जाके मोर अंडरलाइंस भी आ रही हैं। ये वो ऑप्शन है कि जो डायलॉग बॉक्स से खुलता है फॉन्ट के। अगर आप चाहें तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर रहे थे वो सब यहाँ पे आ रही हैं। बस आसानी हो गई कि आपको सब प्रीव्यू साथ दिखाई दे रहा है बिफोर अप्लाई करने से पहले। यहाँ से आपको एक फ़ायदा हो रहा है कि अप्लाई करने से पहले पता चल रहा है कि आपने क्लिक किया, आपने कहा कि मैंने कलर ये बना लिया है, इसका स्टाइल ये हो, इसका कलर ये हो, हमारे पास जो है ये ओके कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो ये आपके पास स्टाइल्स हैं, आपके पास स्टाइल बनाना आपको आने चाहिए। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पे अंडरलाइन हो गया हमारे पास। इसी तरह यहाँ से भी बेसिकली पॉइंट का आ रहा था इंक्रीज डिक्रीज करने का, ठीक है, दो दो पॉइंट्स। और इसमें एक और चीज़ देख लेते हैं। अब मैं यहाँ से कंट्रोल ए सेलेक्ट ऑल करता हूँ और यहाँ पे आ रहा है क्लियर formatting. क्या आ रहा है? Clear formatting. Clear formatting का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं इसको अंडू करता हूँ, अगर मुझे इसको मिटाना हो तो मैं इस पर बोल्ड अप्लाई हुआ हुआ है, बोल्ड मिटाऊंगा और इसको ग्यारह फॉन्ट नॉर्मल होता है राइटिंग का। और मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे कहता हूँ कि कैलिब्री था, तो नॉर्मली जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं कैलिब्री जो बाय डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ आता है वो कैलिब्री फॉन्ट क्लियर फॉन्ट होते हैं, वरना फॉन्ट और भी आपको बहुत सारे अच्छे मिल जाएंगे। इसके अलावा बाय डिफ़ॉल्ट ग्यारह, सोलह, चौदह, अट्ठारह, बीस ये हेडिंग साइजेस होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो मैं यहाँ पे आपसे कहता हूँ कि इसके ऊपर मैंने जो formatting करी है ये मुख्तलिफ कमांड की मदद से करी। अगर मैं सबको क्लियर करना चाहता हूँ, हटाना नहीं चाह रहा, तो मैं यहाँ से कहता हूँ क्लियर formatting, ठीक है। कंट्रोल प्लस स्पेस बार भी आप दबा सकते हैं, ठीक है। क्या कंट्रोल प्लस स्पेस बार आप दबा दें तो ये ख़त्म हो जाएगा। ये आपने रिमूव formatting करी है, control plus space bar, clear है। अच्छा, ये formatting आपने क्लियर करी, बहुत अच्छा ऑप्शन है। मैं दोबारा जाता हूँ और कंट्रोल ए करता हूँ, सेलेक्ट ऑल किया मैंने, क्लियर formatting कर ली। क्लीन अप करता हूँ थोड़ा सा इन डॉक्यूमेंट्स के अंदर चीज़ों को, और यहाँ से हम ये मिटा देते हैं। ओके, हम दोबारा यहाँ पे आ जाते हैं। अब मैं formatting करता हूँ कुछ यहाँ पे मज़ीद और, और मैं कहता हूँ कि भाई यहाँ से इसको एटीन फॉन्ट कर दें आप, एटीन साइज़ कर दें इसका, और यहाँ से आप इसको कर दें एरियल ब्लैक, और आप यहाँ से इसको कलर जो है ना वो आप ये कर लें, और आप इसको साइज़ को थोड़ा सा छोटा कर लें, और आप यहाँ पे जाके इसके ऊपर एक अंडरलाइन डाल लें, थिक अंडरलाइन डाल लें आप। लेकिन अंडरलाइन का जो कलर हो वो अलग होना चाहिए। तो आपने कहा कि थोड़ा सा गोला गंडा नहीं बनाना मुझे, मुझे थोड़ा सा इसके मैचिंग के करीब बनाना है, तो मैं पर्पलिश में ही चलाता हूँ, पर्पलिश मुझे चाहिए, वरना मैं और कोई कलर भी ले सकता हूँ। ब्लू ले लेते हैं अभी अलग करने के लिए। ओके, ये formatting मैंने, अब मुझे ये formatting जो है ना इसके ऊपर अप्लाई करनी है, ठीक है। ये इसको मैंने अचीव किया था कैसे कि मैंने एरियल ब्लैक करा, थर्टीन साइज़ करा, या हम इसको फोर्टीन कर लेते हैं। इसके ऊपर मैंने अंडरलाइन करा, अंडरलाइन के कलर चेंज करा। अगर मैं इन सब पे करना चाहूँ हेडिंग्स पे तो मुझे टाइम लगेगा। तो उसका आसान तरीका ये है कि आप करें कि यहाँ पे format painter का इस्तेमाल, ठीक है। format painter बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है और इसको इस्तेमाल करना आना चाहिए। इसमें क्या होता है कि ये सोर्स है, ये वो सोर्स है और यहाँ पे लाके आपको पेंट करना है। तो ये समझिए बकेट है पेंट की और यहाँ पे पेंट करना है आपको। तो आपको यहाँ डिप करना पड़ेगा और यहाँ ब्रश करना पड़ेगा, जिस तरह से पेंट दीवार पे जब कर रहे होते हैं, जब जब करते हैं आप। तो आपको करना क्या है कि आप इसको सिंपल क्लिक कर लें कहीं पे भी, format painter पर क्लिक करें और यहाँ आप सिंपल जाके इसके ऊपर ड्रैग कर लें। तो ये आपके पास क्या हो गया कि वो फॉर्मेटिंग यहाँ अप्लाइड हो गई, ठीक है। दोबारा से देखिएगा, मैं अंडू करता हूँ। अच्छा, मैं इसमें एक टेक्निक बताता हूँ, इसमें टेक्निक क्या है, दो टेक्निक्स बता रहा हूँ। format painter पे सिंगल क्लिक करने से क्या होगा कि एक मतलब पेंट होके ख़त्म हो जाएगा। आप ये चाहते हैं ब्रश चलता रहे, तो उसके लिए आपके ऊपर टेक्निकल चीज़ क्या है कि आप यहाँ पे जाएँ और डबल क्लिक कर लें, format painter के ऊपर आप डबल क्लिक करें और उसके बाद यहाँ क्लिक करें। ये जब तक चलता रहेगा जब तक आप चाहेंगे। और अगर आप इससे बाहर निकलना चाहते हैं तो कीबोर्ड से आप स्केप की की दबा दें तो ये इससे बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से जाके स्केप की की दबा देता हूँ, तो ये देखिए कि बहुत ज़बरदस्त काम हो गया हमारे पास। मैं इसको मिटाता भी हूँ, मैंने सबको सेलेक्ट करा और कंट्रोल के साथ, याद होगा control selection, break selection, clear formatting. अच्छा, अब मैं दोबारा से फॉर्मेटिंग करता हूँ और दिस टाइम मैं कलर चेंज करता हूँ। और अब मैं आपसे कहता हूँ कि मैं कुछ और काम कर रहा हूँ, तो आप format painter पे देखिएगा जाके यहाँ पे लिखा हुआ है कंट्रोल शिफ्ट सी और कंट्रोल शिफ्ट वी। तो ये भी बड़ा अच्छा ऑप्शन है कि अगर आपने यहाँ पे दबाया कि format painter ये फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट कर लो, तो कंट्रोल शिफ्ट सी आपको याद हो तो याद होगा कंट्रोल सी से कॉपी करते थे, सिर्फ शिफ्ट का इजाफा कर लें, कंट्रोल शिफ्ट सी, और जहाँ पेस्ट करना है आप कंट्रोल वी करते थे, आप इसमें शिफ्ट का इजाफा कर लें, कंट्रोल शिफ्ट वी। तो क्या हो गया, फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट हो गई। जो कॉपी पेस्ट आप नॉर्मल करते हो उसमें control C control V paste करते थे, और जो format painter, format painter का मतलब ये कि जो फॉर्मेटिंग ये वाली है वो यहाँ कॉपी पेस्ट हो जाए, तो आपके पास यहाँ लिखा हुआ भी आ रहा है कि कंट्रोल शिफ्ट सी से शिफ्ट का इजाफा हो गया, तो फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट हमारे पास यहाँ पर हो गई। क्लियर है? तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको आनी चाहिए। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे पास के यहाँ पे हम जाएँ तो change case, change case is very important कि आप इस्तेमाल करें कि अगर एक लाइन है यहाँ पे सेंटेंस केस, एक सेंटेंस ख़त्म हुआ दूसरा सेंटेंस स्टार्ट हुआ तो कैपिटल से स्टार्ट हो रहा है। अब आपने ये वर्ड लिखा है, आपने स्मॉल लिख दिया, आपको कैप्स में लिखना था तो आपको मिटाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे जाएँ आप उसको कर लें अपर केस। आपको स्मॉल में लिखना था, आपने गलती से कैप्स लॉक दबाए रखा तो लोअर केस कर लें। अगर सेंटेंस केस करना चाहते हैं कि पहला वर्ड कैपिटलाइज होना चाहिए तो ये कर लीजिए। और जो माय फेवरेट सबसे अच्छा, capitalise each word. Capitalise each word में आसानी ये है या अगर मैं शिफ्ट के साथ दबा रहा होता तो मुझे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात मरतबा दबाना पड़ता शिफ्ट के साथ, ये लिखना पड़ता। तो मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं लिख लेता हूँ और लिखने के बाद जो है ना मैं उसके ऊपर जो है वो ये चेंज करता हूँ। वैसे फॉर्मेटिंग करने के बहुत ज़्यादा तरीके हैं। जो नॉर्मल तरीका जो जिस पर हम काम कर रहे होते हैं वो ये करते हैं कि हम पहले टाइप कर लेते हैं, टाइप कर लेते हैं और टाइप करने के बाद उसके बाद फॉर्मेटिंग करते हैं। फॉर्मेटिंग के हवाले से मज़ीद बात करेंगे, फॉर्मेटिंग डॉक्यूमेंट में हम कैसे कर रहे होते हैं। लेकिन पहला तरीका जो एज आ कंपोज़र हैं आप या आप लेआउटर हैं तो आप टेक्स्ट का काम कर लेते हैं और फिर बाद में चीज़ें ऐड कर रहे होते हैं। लेकिन नाउ डेज़ अब बहुत ज़्यादा फसी काम हो गया कि आपके पास इमेजेस बहुत ज़्यादा आ गए हैं, इन्फोग्राफिक्स टाइप की चीज़ें बनती हैं, तो उसमें आपको बहुत साथ ही साथ काम करना पड़ता है। लेकिन ट्रेडिशनल मेथड ये था कि पहले आप टाइप कर लेते थे और इमेज इमेज बाद में डालते रहते थे और उसके बाद फॉर्मेटिंग करते थे, तो आपको आसानी होती थी। वरना क्या होगा कि अगर आप एंटर मारते हैं तो उसी फॉर्मेटिंग को फॉलो कर रहा है, आपको तो सिर्फ सिंपल पैराग्राफ लिखना था, तो आप यहाँ से मिटा दीजिए इसको, तो आपको पता चल जाएगा एंटर मारता हूँ तो इस, इसी फॉर्मेटिंग को फॉलो करता है। अच्छा, ये आपने क्या किया कि चेंज केस करा, इसमें एक और भी आ रहा है टोगल केस, ठीक है। ये अजीब सा केस है, इस्तेमाल बहुत ही ना होने के बराबर ही होता है मेरे नज़दीक तो, कि पहला वर्ड स्मॉल बाकी सब कैपिटलाइज। अगर आप इसमें देखिएगा, मैं यहाँ पे चेंज केस में आता हूँ दोबारा से और मैं सेलेक्ट करता हूँ। इसमें अगर आप जाएं तो यहाँ पे मेरे पास आ रहा है लोअर कैपिटल, पांच सारी चीज़ें आ रही हैं, तो इनको बिल्कुल अप्लाई करके देखिएगा। इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे बतानी थी आपको वो ये थी कि आप जब भी काम करें चेंज केस के ऊपर तो डॉक्यूमेंट पहले टाइप कर लें। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया भी था कि आप टाइप कर लें, उसके बाद जो भी एडिट करना है वो आप काम करें, ये नहीं कि आप साथ साथ में ये टॉगलिंग कर रहे हैं सारी चीज़ों को, ये आप बाद में कर सकते हैं। अगर आपको उनमें टॉगल करना हो तो शिफ्ट एफ थ्री से भी आप कर सकते हैं कि शिफ्ट एफ थ्री दबाएँ तो तीन केस में चेंज होगा, sentence case, lower case and upper case. तो इसको ज़रूर ट्राई आउट कीजिएगा। और मैं फिर दोबारा बता रहा हूँ कि सारी शॉर्टकट्स लर्निंग जर्नल का जो आपको प्रोवाइड करा गया है, जिसको देख के आपको पढ़ना है कि सारे चीज़ें क्या हैं, नोट्स लिखे हुए हैं, उनके अंदर बटन है कि शॉर्टकट्स का, उस पर क्लिक कीजिएगा और जो जो मैं शॉर्टकट्स बोल रहा हूँ उसमें लिखे हुए भी हैं। लेकिन मैं आपको सारी चीज़ें नहीं बता सकता, शॉर्टकट बताने बैठा तो उससे दो घंटे शॉर्टकट्स पे गुजर जाएंगे हमारी, इतनी बड़ी क्लास हो जाएगी। आपको जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं, ठीक है, और जो शॉर्टकट्स बता रहा होता हूँ वो बहुत इस्तेमाल हो रहे होते हैं। मूविंग फॉरवर्ड आपके पास ये सारी चीज़ हो गई। अगर आप यहाँ पे जाएँ तो आपके पास जो है ना कैंसिलेशन आ रहा है। अगर आप देखें यहाँ पे स्ट्राइक थ्रू, जिसको मैं कंप्यूटर की ज़ुबान में कंप्रेस कैंसिलेशन बोलता हूँ, आपको मिटाना है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप दो बंदे एक डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं और आपने एक पैराग्राफ लिखा या आपने आर्टिकल लिखा और आपका दोस्त उसको रिव्यू कर रहा है, अब उसने यूँ मिटा दिया, यहाँ पे आया उसने बैक स्पेस से मिटा दिया, डिलीट दबा दिया, उसने आपको सेंड कर दिया। अब आपको नहीं पता कि उसने क्या मिटाया, लेकिन वो क्या करे, वो आपको मिटाए नहीं, वो सिर्फ यहाँ से स्ट्राइक थ्रू कर देगा, भाई यार ये मुझे सही नहीं लगा, इसको शॉर्ट कर लो, इसमें से ये उड़ा दो। तो आपके पास जब ये ईमेल वापस आएगी तो आप देखेंगे अच्छा इस मेरे दोस्त ने कहा था कि इसको यहाँ से मिटा दो, तो फिर आप मिटा देंगे इसको। क्लियर है? तो स्ट्राइक थ्रू कैंसिलेशन के लिए शॉर्ट लिस्ट करना है, दस नाम है शॉर्ट लिस्ट कर लो, दो लोग सेलेक्ट करने हैं तो आठ लोगों के नाम जो शॉर्ट लिस्ट कर लिया आपने, ठीक है। तो कैंसिलेशन बहुत इस्तेमाल होती है। मैं रीडिंग मोड में जब होता हूँ, पढ़ रहा होता हूँ, ईमेलिंग करनी है, हम कोलैबोरेशन में काम कर रहे होते हैं बिजनेस एनवायरनमेंट के अंदर, तो ये हमारे पास बहुत इस्तेमाल होता है, ठीक है। इवन कि मैं अपने पर्सनल यूज़ की नहीं है, अगर मैं ब्लॉग्स पे काम कर रहा हूँ, मैं आर्टिकल लिख रहा हूँ, कोई चीज़ बना रहा हूँ, तो मैं लिखता हूँ उसके ऊपर मुझे जो चीज़ें बाद में चाहिए भी होती हैं, मुझे ये अभी इंपॉर्टेंट चाहिए और मैंने कैंसलेशन कर दी, बाद में इस्तेमाल कर लूँगा या उड़ा देता हूँ। उड़ाता नहीं था मैं इसको, सिर्फ यूँ मार्क कर लेता ताकि मुझे पता चलता था कि मैंने इसमें से कंपाइल क्या किया है। क्लियर है? अच्छा, एक और चीज़ हमारे पास इसी में अब आ जाए तो यहाँ पे मेरे पास सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट, पावर ऊपर की तरफ कर देना आपके पास जो है, यहाँ पे आप चलें तो ये पावर ऊपर की तरफ, सुपरस्क्रिप्ट तो मैं थोड़ा बड़ा भी करता हूँ, ये आपके पास जो है वो सुपरस्क्रिप्ट, और अगर आप यहाँ पे नीचे आ जाएं तो ये सबस्क्रिप्ट। केमिस्ट्री फिजिक्स के पेपर्स वगैरह बनाने हैं आपके पास, तो उसके अंदर इक्वेशंस टाइप की चीज़ें लिखनी है, तो उसके लिए सुपरस्क्रिप्ट सुपर सबस्क्रिप्ट बहुत इस्तेमाल हो रहा होता है। क्लियर है? छोटी मोटी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत इस्तेमाल में आ होती हैं। इसके अलावा अगर आप चलें तो हाईलाइटर, आपको वही अगेन रिव्यू में जाना है, किसी को डॉक्यूमेंट देना है, सेंड करना है और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो आप उसको हाईलाइट करके दे देते हैं। ये हाईलाइट कर लिया आपने। अगेन मैं कहूँगा जो बिल्कुल बेसिक लेवल के लोग हैं वो डाल दें, हटाना नहीं आता भाई, जहाँ से डला है वहीं से हटेगा। इसको सिलेक्ट कर लें, उस एरिया को सिलेक्ट करें जहाँ पे डला हुआ है, उसको सिलेक्ट कर लें, यहाँ पे इतने एरिया पे हाईलाइटर डाला था आपने, और यहाँ पे जाएँ और नो कलर कर दें। छोटे छोटे एग्जाम में सवाल आते हैं आपके बाद, अगर आप मॉस के एग्जाम दें, Microsoft Office specialist exam Word का दें एम ओ हंड्रेड, तो उसमें इस तरह के सवाल आते हैं। आप क्लिक करें, हाईलाइटर के और भी कलर आ रहे हैं, ठीक है, नो कलर यहाँ से। उसके अलावा मैं यहाँ पे जाता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ और इज इक्वल टू मैं आर एन डी कमांड लिखता हूँ फोर।
यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद मैं काम यहाँ पे ये करता हूँ कि यहाँ पे 2010 से आपके पास जो है Text Effects आ गए थे, ठीक है। आपके पास Text Effects जो हैं, अगर आप इनमें जाएँ तो ये इफेक्ट्स हैं, अगर इनमें आप देखें तो ये बिल्टन्स आ रहे हैं, इसमें कोई आउटलाइन आ रही है, इसको मैं टेक्स्ट को बड़ा भी कर लेता हूँ, बल्कि वीडियो प्रोवाइड को हम बड़ा कर लेते हैं और ये दो तीन वर्ड्स को मैं बड़ा कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप जाएँ और यहाँ पे जाने के बाद आप स्टाइल से बिल्टन अप्लाई करें। इसमें आपके पास देखिएगा ये रिफ्लेक्शन आ रही है, ठीक है। अगर आप नीचे वाले पे चलें तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, शेडो, शेडो बहुत इस्तेमाल हो रहा होता है कि शेडो किस साइड पे डलना है, आउटर इनर डलना है, आउटर इस साइड पे, इनर मतलब शेडो टेक्स्ट के अंदर। ये इफेक्ट्स को अप्लाई करते वक्त मैं आपको एक रिकमेंडेशन करता हूँ, वो ये है कि टेक्स्ट साइज़ को बड़ा कीजिएगा, ठीक है। टेक्स्ट साइज़ को बड़ा करके काम करेंगे तो आपको पता चलेगा इफेक्ट क्या अप्लाइड हो रहा है, ठीक है। जैसे कि अब ये शेडो डला हुआ है, लेकिन शेडो अंदर डला है। आप यहाँ पे जाएँ, इसको सिलेक्ट करें तो यहाँ पे शेडो भी ये बता रहा है कि इनर शेडो डला हुआ है, आपको पता चल रहा है ये शेडो इसके अंदर डला हुआ है, जिसकी मदद से ये थोड़ा सा बेवल टाइप सा, थार्ड टाइप सा उभरा हुआ सा लग रहा है आपके पास। क्लियर है। इनमें मैं जाता हूँ, अगर हटाना है तो आप यहीं पे जाएंगे और आप यहाँ पे जाएं, शेडो में जाएं, यहाँ से नो कर लें। ये ऊपर जो चीज़ें आ रही हैं ये बिल्टन आ रही हैं, क्या आ रही हैं, ये बिल्टन्स आ रही हैं, बेबल इम्बोस टाइप की शेडो, ये सारी चीज़ें, ये कैटेगरीज आ रही हैं। तो इनमें जो इस्तेमाल होता है शेडो बहुत इस्तेमाल हो रहा होता है, इनमें जो है आउटलाइन बहुत इस्तेमाल होता है। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो मैं क्लिक करता हूँ आउटलाइन, अब वही आउटलाइन टेक्स्ट की आउटलाइन चाहिए आपको, आउटलाइन ये डाल दिया आपने, आपने कहा कि भाई आउटलाइन का कलर चेंज कर लो, कलर चेंज कर लिया, वेट चेंज कर लें, वेट इतना भी ना हो जाए कि वो आपका जो टेक्स्ट है वही ख़त्म हो जाए। तो वही मैंने कहा ना, देखिए आप जूम करने पर चल रहा है। तो ये आउटलाइन टेक्स्ट के ऊपर डली है और ये इसका स्टाइल चेंज है। आप यहाँ पे जाएं, क्लिक करें, आप यहाँ पे जाएं उसके अंदर आउटलाइन के ऊपर, और ये आउटलाइन के वेट आ रहे हैं, इसका साइज़, इसका स्टाइल भी आ रहे हैं, जस्ट लाइक के आउटलाइन में आपने स्ट्रोक में डाला था अंडरलाइन के अंदर, अब आपने यहाँ पे स्टाइल डाल लिया है। कलर चाहिए, वेट कैसा है और उसका स्टाइल कैसा है, तो मैंने यहाँ पे ये डाला तो ये देखिएगा ये आपके पास जो है ये डैशेस टाइप का स्टाइल आ गया आपके पास। तो ये सारी चीज़ें जो आपको आनी चाहिए। इसी तरह मैं इसमें जाता हूँ, क्लिक करता हूँ, ग्लो में जाता हूँ, ग्लो सेवर वाला ग्लो, कैसे कैसे ग्लो हो गया।
अब इसमें मैं आपको हिंट देने वाला हूँ बहुत ज़बरदस्त किस्म की, और ये इतना बड़ा पोर्शन है कि आपको पूरा घंटा डेढ़ घंटा लग जाएगा इसको ऊपर एक्सप्लोर करने के अंदर सही तरीके से अगर आप चाहते हैं काम करना। वो ये है कि जितने भी आप Text Effects को अप्लाई कर रहे थे, ठीक है, इनको आप एडिट कर सकते हैं, मज़ीद कस्टमाइज कर सकते हैं। क्या मतलब, ये ग्लो डाला हुआ है, आप ग्लो ऑप्शन में चले जाइए तो सीधे आपके पास पेन आ जाएगा, फॉर्मेट टेक्स्ट पेन। तो ये ग्लो के ऑप्शन बता रहे हैं कि भाई ग्लो का साइज़ कितना, इसका कलर, इसकी ट्रांसपेरेंसी, मतलब ये कितना विजिबल है उसका, ये ट्रांसपेरेंट करने से विजिबल हो जाती, ये विजिबिलिटी कम होती है इसकी, ठीक है। और अगर इसके पीछे कोई चीज़ होगी तो आर पार भी दिखाई देगी। तो ये सॉलिड दिखाना चाहता हूँ तो मैं सॉलिड कर सकता हूँ, तो मैंने ये किया तो ये इफेक्ट आ गया हमारे पास। इसी तरीके से यहाँ पे चलाता हूँ और मैं कहता हूँ कि भाई यहाँ से जाओ और शेडो डाल दो। अब मैं आपको एक दो एक दो कस्टमाइज़ करके दिखा रहा हूँ, बाकी आप खुद से प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। अच्छा, यहाँ पे मैं डालता हूँ आउटर, ये शेडो डल गया, नज़र भी आ रहा है आपको। शेडो कस्टमाइज़ करना है तो मैं यहाँ पे आ गया शेडो के ऊपर, वो आप यहाँ से भी आ सकते हैं। अगर आप शेडो में जाइए तो शेडो ऑप्शंस आ रहे हैं, वही अगेन खुल गया। शेडो के अंदर भी वही है कि प्रीसेट्स चेंज कर लो, कहाँ डालना है, इधर इधर डालना है, इसकी ट्रांसपेरेंसी, इसका साइज़ कितना बड़ा चाहिए, ठीक है। उसके अलावा उसका ब्लर, धुंधला कितना हो आपके पास, वो सारी चीज़ें, उसका एंगल मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये एंगल कहाँ पर हो, ये किस तरफ एंगल में है, कितने डिग्री पे, तो ये एंगल आ रहा है कि किस तरह मूव करना है, इधर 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 कहाँ पे मूव करना है, इसका डिस्टेंस टेक्स्ट से कहाँ पे हो हमारे पास। तो आप देखिएगा जितने भी ये Text Effects आपके पास आ रहे हैं उन सबको आप मज़ीद कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आपको चार इफेक्ट्स पे काम करना है, outline, shadow, reflection and glow. Apply भी करना है, बिल्टन डालें, उसके बाद यहाँ गैलरी में कस्टमाइज़ करें, गैलरी से अप्लाई करें, फिर इनकी फर्दर जो अपनी गैलरी है, फिर उसके बाद इनके फॉर्मेट टेक्स्ट पेन में जाके आप इसको जो है ना एक्सप्लोर करें। आई होप कि इसमें कोई चीज़ आपको मुश्किल नहीं लगी होगी। आप इस पर इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक पे हम बात करेंगे, हम हमें पैराग्राफ formatting जो होती है वो कैसे करनी है, क्लियर है। और इसमें जो भी चीज़ें मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि कमेंट्स करें वीडियो के नीचे, कोई भी चीज़ पूछनी लोग अक्सर मुझे ईमेल करें, आप कमेंट्स करें ताकि आप लोग क्विकली जवाब मिल जाए। आप फेसबुक के ज़रिए मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Thank you.